दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे इंडियन कंपनी के बारे में जानेंगे जो कि इंडिया की oldest and largest telecom sector की कंपनी मानी जाती थी, और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इतनी बड़ी टेलीकॉम कंपनी होने के बावजूद ये कंपनी लॉसेस में क्यों चल रही है। दिन ब दिन gap between the monthly revenue and expenses बढ़ते ही जा रहे हैं और it's nearly impossible to continue its operations in future without the financial assistance from Indian government. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि एक समय में किंग ऑफ इंडियन टेलीकम्युनिकेशन माने जाने वाली bsnl कंपनी अब क्यों घाटे में चल रही है और क्यों और कैसे उसे बर्बाद किया जा रहा है। वीडियो में आगे जाने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस इन फ्यूचर भी मिलते रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम खालिद है और VOICEOVERKIDUNIYA में आपका स्वागत है।
bsnl Bharat Sanchar Nigam limited, ये नाम आप सभी लोगों ने जरूर सुना होगा। ये एक government owned telecommunication service provider है जिसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली इंडिया में मौजूद है। आज से 20 साल पहले इंडिया में एक या दो ही टेलीकॉम ऑपरेटर्स ऑपरेट किया करते थे और उसमें से bsnl एक नाम है। और bsnl एक ऐसी टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर है जो कि इंडिया में हमें लैंडलाइन पर बात करना सिखाया है। bsnl को फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2000 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा स्टार्ट किया गया था दोस्तों, जो कि telecom services such as voice and internet services को प्रोवाइड करती थी और it was the most profitable telephone company till 2008 before the birth of Reliance company in 2007। BSNL शुरुआती दौर से ही fixed landline and mobile telephone services को प्रोवाइड करती है जीएसएम प्लेटफॉर्म के द्वारा under the brand name of Cellone all over the country. BSNL का नेटवर्क गांवों में और शहरों में दोनों तरफ भी बहुत अच्छा हुआ करता था। इसी वजह से इसी के पास 121.82 million customers all over the country available थे उस समय। 2008 में दुनिया भर में 4G सर्विसेज को स्टार्ट कर दिया गया था, बट हमारा देश इंडिया में 2012 में एयरटेल कंपनी ने पहली बार 4G सर्विसेज को लॉन्च किया था, जो कि LTE टेक्नोलॉजी यूज किया करते थे। कुछ साल बाद दूसरे telecom service providers such as Vodafone, Aircel and Reliance Jio ने भी अपने 4G सर्विसेज को स्टार्ट कर दिया था। 100% गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी bsnl को पता नहीं क्यों 4G सर्विसेज से दूर रखा गया था और वो अब भी अपनी 3G सर्विसेज पर ही ज्यादातर निर्भर है। इतने साल गुजरने के बाद भी still BSNL is hoping to roll out its 4G services all over the India before September 2022। BSNL पीछे रह जाने का main reason government of India के द्वारा प्राइवेट प्लेयर्स को ज्यादा इंपॉर्टेंस देना माना जाता रहा है।
दोस्तों, मेरे मन में पहला सवाल ये आता है कि bsnl को ये कौन बताएगा कि एट प्रेजेंट दूसरे telecom service providers such as Airtel, Vodafone, Idea, Jio, ये सारे कंपनीज अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च करने की तैयारी में है और bsnl इन सारे सर्विस प्रोवाइडर से बहुत पीछे चल रहा है। और दूसरा सवाल ये भी आता है दोस्तों कि सितंबर 2022 में bsnl अपने 4G सर्विसेज को लॉन्च करने वाली है और उससे पहले एयरटेल, जियो जैसे सर्विस प्रोवाइडर्स अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च जरूर कर देंगे देश भर में। तो क्या कस्टमर्स bsnl 4G का वेट करेंगे या फिर दूसरे ऑपरेटर्स के 5G प्लान्स को चूज करेंगे? मेरे हिसाब से 90% परसेंट ऑफ the public 5G services को ही चूज करेगी इंस्टेड ऑफ bsnl 4G सर्विस, जो कि 5 से 10 साल पीछे चल रहा है अपने कॉम्पिटिटर्स से। दोस्तों, आप सभी लोगों को बताता चलूं कि bsnl 4G VoLTE services already कई जगहों पे चल रही है, जैसे कि चेन्नई, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका एंड केरला, और कई ऐसे स्टेट्स हैं जहां पर अभी ये स्टिल स्टार्ट नहीं हुआ है and it will be completed before September 2022। 2007 में मुकेश अंबानी ने रिलायंस को स्टार्ट किया था और इसका इम्पैक्ट देश भर में बहुत ज्यादा था। हर कोई चाहता था कि सिर्फ रिलायंस के ही मोबाइल्स को यूज किया जाए एंड इसी वजह से all other service providers such as Vodafone, Airtel, Idea सभी का बिजनेस को इम्पैक्ट हुआ। एक जमाने में bsnl के पास 121 मिलियन सब्सक्राइबर्स थे, बट एट प्रेजेंट bsnl के पास सिर्फ 16.67 मिलियन सब्सक्राइबर्स मौजूद है और रिलायंस ने bsnl के सब्सक्राइबर्स को छीन लिया है और एट प्रेजेंट रिलायंस जियो के पास 436 मिलियन सब्सक्राइबर्स मौजूद है। दोस्तों, क्या आपको पता है कि एट प्रेजेंट bsnl के पास 13,051 मोबाइल टावर्स मौजूद है देश भर में, फिर भी वो रिलायंस जियो से पीछे क्यों चल रहा है? क्योंकि 13,051 मोबाइल टावर्स में से 8,400 मोबाइल टावर्स को जियो ने रेंट पे ले लिया है फ्रॉम bsnl और 2,761 मोबाइल टावर्स को एयरटेल ने भी रेंट पे ले लिया है। दोस्तों, आप सभी लोगों को बताता चलूं कि ये एक ऐसी गवर्नमेंट ओन्ड टेलीकॉम कंपनी है जो कि खुद अपने मोबाइल टावर्स को यूज नहीं करती to improve its own business, but दूसरे कंपनीज इसका बहुत ज्यादा लाभ उठा रहे हैं और अपने सब्सक्राइबर्स को बहुत ज्यादा बढ़ा भी रहे हैं। एट प्रेजेंट bsnl कंपनी में मोर देन 1,76,000 एम्प्लॉयज मौजूद है across all over the country. और सुनने में यह भी आ रहा है दोस्तों कि bsnl के एम्प्लॉयज को सैलरीज ऑन टाइम भी नहीं मिल पा रही है। इन द ईयर 2015-16 bsnl को 17,645 करोड़ क्यूमुलेटिव लॉस हुआ था और साल 2018 और 19 में 14,000 करोड़ लॉस रिकॉर्ड किया गया है। इस कंपनी के फाइनेंशियल्स पर अगर नजर डाली जाए दोस्तों तो bsnl कंपनी को पिछले 5 से 10 साल के अंदर 50 टू 60,000 करोड़ लॉस रिकॉर्ड किया गया है। और इसी वजह से कहता हूं दोस्तों कि पता नहीं कब bsnl कंपनी को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बंद कर देगी या फिर किसी प्राइवेट कंपनी को मैनेज करने के लिए दे देगी।
दोस्तों, आप सभी लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि 2016 में जब 4G स्पेक्ट्रम की जब टेंडरिंग हो रही थी, bsnl को जानबूझकर उससे बाहर रखा गया था। अब इसके पीछे गवर्नमेंट का क्या रीजन था और क्यों bsnl को 4G स्पेक्ट्रम से दूर रखा गया, ये तो सिर्फ उस समय के हमारे प्राइम मिनिस्टर, जो एट प्रेजेंट भी हमारे प्राइम मिनिस्टर है मिस्टर नरेंद्र मोदी, बस वही बता सकते हैं। bsnl के एम्प्लॉइज ने ये भी आरोप लगाया है दोस्तों कि मोदी गवर्नमेंट जब से आई है तब से प्राइवेट कंपनीज को बढ़ावा देना चाहती है और इसीलिए bsnl पर ज्यादा ध्यान नहीं दे रही है। वैसे तो दोस्तों इंडियन प्राइवेट टेलीकॉम ऑपरेटर्स भी बहुत सारे कर्जे में डूबे हैं, बट क्योंकि उनके पास मार्केट शेयर ज्यादा है, वो नए नए सेगमेंट्स में एक्सपैंड कर रहे हैं। जैसे कि एयरटेल के पास एयरटेल टीवी है और डिश टीवी है और जियो के पास जियो मोबाइल्स फाइबर टीवी है, तो इवेंचुअली वो प्रॉफिटेबल हो ही जाएंगे। और दूसरी ओर bsnl के पास ज्यादा सेगमेंट्स नहीं है और ऊपर से गवर्नमेंट इसे सपोर्ट भी नहीं कर रही है, और इसी वजह से bsnl को अब बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेप्स लेना पड़ेगा, अपने कंप्लीट बिजनेस स्ट्रक्चर को चेंज करना पड़ेगा, तभी शायद इन फ्यूचर bsnl अपने कॉम्पिटिटर्स के सामने टिक पाएगी। तो दोस्तों ये थी bsnl की कहानी कि वो कैसे एक नवरत्न कंपनी से एक loss making public sector company बन गई है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी और इन फ्यूचर आप किस कंपनी के बारे में जानना पसंद करेंगे, कमेंट सेक्शन में जाकर हमें जरूर बताएं। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत और वक्त लगता है दोस्तों। अगर आप चाहते हो कि मैं आपके लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहूं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस चैनल के दूसरे वीडियोस पर भी जरूर विजिट करिए और वहां पर भी अपना प्यार और सपोर्ट लाइक्स और कमेंट्स के रूप में जरूर दिखाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई टॉपिक के साथ। Till then take care, bye bye.